बड़ाई सुन्दर कारकम संपोल रात जी आधनियां बटिया कल्पना जी के माध्यम से और रिंकी जी के माध्यम सुना हलाकि अब गाने की स्थिती वैसे बची नहीं है लेकिन हमारे बजे बड़े बुजरुग ही हमें सक्ति प्रदान करते हैं क्योंकि वो दिन वो घटना आज भी मुझे याद है जो प्रत्यच रूफ से मैं वहाँ पर देख रहा था साम को आठ बजे मेरे पास फोन आया और इसके बार निरंतर फोन आते रहे किसी ने कुछ बताया किसी ने कुछ बताया लोग यहां आ रहे हैं लेकिन आने वाले तो आ गए ना आने वाले वहीं रहे गए जब यह मालूम पड़ा कि आने वाले आ गए तो हमने का आने वाले आ गए उनके साथी भी आ गए लेकिन वहां कोई नहीं रहा है यह परिवार पूरा वहां पहुंच गया रात में ही मैं और आदरिश्री लालम जंचल दोब्यक्ती सुबह पांच बजे यहां से कानपुर से रवाना हुए हमने कहें यहां किस्तिती जो है ठीक है लेकिन वहां किस्तित देखनी बहुत लेकिन यही पिता हमें सक्ति दे रहे थे जिनोंने उंगली पकड़कर चलाना सिखाया हमारे अनुज को उन्हों नहीं हमें वहां सक्ति दी कि प्रभू का लेक है प्रभू जो करता है अच्छा करता है लेकिन यह माया है माया में बेटा हम पसे है आप पसे हो लेकिन जो आगे हमारी आपकी किशीक नहीं चलती तो यह सक्ति तब भी आपने दी निरंतर आज तक मुझी वाप सक्ति प्रदान कर रहे हैं पहले सब्दांजली मैंने लखनव में गाई थी देश बीदेशों में लोगों ने उस सब्दांजली को सुना और जिसने उस सब्दांजली को जो मैंने गाई पहली बार लखनव में उसने फोन करके हमें बताया और वो भी अपने आखों से असुरों को रोक नहीं पाए मैंने उसे सवाल किया कि विचार करिए आपका तो कोई है नहीं बगवा पांडे लेकिन फिर भी इतना इसने प्रेम जिसने पैदा किया जिसने उंगली पकड़ कर चलाना सिखाया इतनी तालीमें दी उसके हर्दे से पूशिए वो अपने हर्दे में कैसे पत्थर रख करके जीवन यापन कर रहा है आये सुर्धानजली गिनिकी तो जाए आये सुर्धा अंतिम गीत है हमारे अनुज भुराता बहुआ पांड़े के लिए दूसरी बार यह मैं सुद्धानजली गा रहा हूं और मैं कितना अभागा हूं जो अपनी भाई की सुद्धानजली गा रहा हूं हमसे बड़ा अभागा कोई नहीं हो सकता है या तो ईसर हमें कलाकार ना बनाता तब तो ठीक था कलाकार बना दिया इसके बाद मैं अपने भाई की सुद्धानजली गा रहा हूं इससे बड़ा दुख का विशे मेरे लिए नहीं हो सकता है लेकिन हमारे पताशरी बेटे हुए है बार बार लगातार हमें नोनों सक्ति प्रदान की हर वक्त बस यही कहा जो इस वर को मंजूर था वो हो गया हमारा आपका कोई बस नहीं है आएए कहिना है अगर मांग ले थो वो जाने जी कह है हसाने के बाद रूलाती है दुनिया प्यार करने के बाद ठुकराती है दुनिया आखिर कौन सी कसर रह जाती इस जिंदगी में जो मरने के बाद भी जलाती है दुनिया अगर मांग ले तू ओ जाने जिकर तुझे जान दे तू मैं ये जान कर हक दोशती का अदा हो गया सुना है कि तू बेवफा हो गया मेरी दोस्त की साथ हो मेरी दोस्त की साथ ये क्या हो गया सुना है कि तू बेवफा हो गया सुना है कि तू बेवफा हो गया सुना है कि तू बेवफा हो गया अरे मेरे भाई मेरे अनुज वराता ये दिन तुने मुझे क्यों दिखाए अरे मुझे पता दिया होता तेरी जिगा मैं अपने प्राण कवा देता अभी तेरी बहुत उमर थी खाने खेलने के उमर थी और मौत को गले लगा लिया कया तू कहां गये वो कैसी डगर अरे वो राही बता दे वो रास्ता तू बता दे मैं तेरे पीछे पीछे आने को तयार हूँ गया तू कहां है वो कैसी डगर भूला हमें हम ना भूले मगर डूने तुझे हम सहर हर नगर मांगता तो मौझे से मैं ये देता जिगर अरे पर मांगे तो देखता कैको तो देखता ये पप्पू परवाना तेरे लिए प्राण कवा देता लेकिन तो हो गया मेरा भाई तो देखता हो गया क्यों कहना है एए मेरे भाई भी लगती तुमारे क्यों कर देखता है आए मेरे भाई भी लगती तुमारे वो ननी कली पापा की अपनी जो नाजों पली अरे वो मासूम बच्ची उसे क्या मालूम उसे आज कौन बाटे कौन बाट सकता है पापा की अपनी जो नाचों पली लेकिन भारी भी भारी थी जो मांग वो भी अरे तेरे साथ एक जान तो और जुड़ी है जो किसी की घर से लेकर कि आया वो भी तो किसी की बेटी है वो भी किसी लाडली है बारी थी जो मांग वो भी किसी की लली भारी थी जो मांग वो भी किसी की लली सूनी वो मांग मांग देखकर अरे उसकी उमर ही क्या है कैसे जीवन यापन कर रही है उसका साथी भी चड़ गया सूनी वो मांग मांग देखके खली सूना जिसने जब भी वहा रो गया यहां भारत देश में नहीं ये किर्टन बिदेशों में सुना जाता है कैस मुझी के मात्यां से बिदेशों में लोग रो पड़े सुना जिसने जब भी वहा रो गया मेरा भाई मुझे से जुदा हो गया अरे मेरे नुझ व्राता चाहे तसाए राया हो फिर दिवाली खोली रही भाई तेरे फिर खाली लेकिन वो जो तेरे साथ ब्या कर किया ही वो बहू चूटा महावर चूटी वो लाल ही मा से क्यों रूठा कर दी गोद खाली अरे ऐसा मा ने क्या कर दिया तो मा की गोद खाली कर दी मा से क्यों रूठा कर दी गोद खाली पिता का ललन पिता का ललन वो कहा खो गया पिता का ललन वो कहा खो गया मेरा भाई मुझ से चुदा हो गया मैं समझ रहा हूँ सुनने की चमता नहीं किसी के पास और ना मेरे अंदर गाने की चमता है नहीं है चमता सुनेगा अंतिम बंग्दियाई से विराम दे रहा हूँ अरे जिस भाई को तुमने तालीम दी जिसकी उल्या धिरकने लगी क्या उससे पूछा कि भाई मैं तेरा साथ छोड़ रहा हूँ कैसे रहेगा भाई तुमारा भी लगता रहा अरे ये सचिन मेरा भाई इसके हाल मैं जान रहा हूँ नवस्ता गया मेरे पास एक घंटे होस नहीं आया अचे तो हो गया इसलिए बाई तुमारा भी लगता रहा माता पिता से दुखना जाए साथ लेकिन कलाकारों ने भी यही है कहा कलाकारों ने भी यही है कहा नूर सब के नैनों का अब है कहा परवान कैसे परवान कैसे बिदा हो गया मेरा भाई मुझे से परवान कैसे बिदा हो गया मेरा भाई मुझे से परवान कैसे बिदा हो गया मेरा भाई मुझे से परवान कैसे बिदा हो गया प्रयाम सोलियस अच्चे दर्बार की जंदेश्र महादेव की जंची सरकार की यहीं से आज हम सभी ने इस होल पोट्सों के उसर पर और बाबा जंदेश्र महादाश्र की करपा से यह चोवज़ुआ वर्स इस मंदिर के कारकम का सफल हुआ इन दोनों दिर्दन कलकाराओं की मैं बहुती गदगद हैदे से बिंदे से बनारी अमारी त्यारी विट्या कलपना और उसकी बड़ी बहर दिंकी इन दोनों के लिए मैं बहुत गदगद हैदे से इनको आशिर्वाद देता हूँ ये केतल की दुनिया इसी तरह हरी भरी नहे इसमें सौरसंगीत साहित ग्यान का समावेश होता है कहीं ने कहीं दूर अचलों पर इन लोगों के कारकम होते हैं मेरे छोटे से अग्रे पर आपनों दलबल के साथ आए और बहुती सरानी कारकम दिया है तो मैं अपनी ओर से ही कहूँगा कि बाबा जंडे सुर्की इसी तरीके से करपा हम सपर बनी रहे और जो कुछ गठना दुर गठना होती है यह सब उनी की मर्जी से फर्मात्ता कि इसी तरीके से बहुस्ता बनी रही तो आगामी वर्स फिर होली का दूसरा दिन परिकार का मायवजुद होता है मैं दोनों ही दलों से अग्रे करूंगा कि अगले वर्स भी अगर मैं दिवेजन करूं तो आप लोग पेल हमारे वेश में आवें इस हासा के साथ में इस बेसुंदु महासंग के दिलाजक्ष हमारे परमप्रियर श्री विनो शर्मा जी और जूना अखारा के खाना पत्री सरसुती महाराग जी हमारे बीश में हैं तो मैं चाहूँगा कि वो आमे आज के इस कारकम के बिराम की रोश्रा करें और दोनों ही कला काड़ों ने पुर्जोर प्रियास करके कारकम दिया है तो मैं चाहूँगा कि दोनों का सम्मान देके मेरे सद्देर स्वामी जी आए हैं ये अपने दो सब्दों में आज के कारक्रम के संब्द में कहेंगे उसके बश्चात एक आइकम बिराम देने बोलीशी सब्दसनातन धर्म की बाईयों के जैसे कि विकर्ट हर वर इस मंठी की एक सोभा रही है कि यहां पर आज इतने कारक्रम का जो प्रथम और विती पुश्कार इस तरीके का होता है लेकिन यहां की सोभा इन जोनों बहनों ने मिलके ऐसी बनाई कि हम सभी लोग इस पर निर्णे ही नहीं करते कि कौन प्रथम है और कौन रुपी है तो हम गतवर्थ इस बात और अगले वर्थ इनको फिरामन के करता हूं तब तक के लिए इस दोनों बहनों को एक एक सांदुरा कथम सुष्कार दिया जाता है क्योंकि हम अन्यर्णित हैं हम अन्यर्णित हैं इसमें कथम को ने जुटी को ने तो इसी सब्चों के साथ आज की संदा के लिए आप सभी कलाकारों का हम हदे से बंदन करते हैं अभी नंदन करते हैं जजेशिया मैं मिनोस सुल्मा जी को आपन जिद करता हूं और मनोस निगम जी को बीच में सेटिये बीच में सेटिये आप बीच में सेटिये आप अट जाओ आपन आपकोड़े आपकेस आपकुबर बेगत आपक जाब जागी बीच में जाओ दो जागी जाद आपकोड़े लिए जाद आपकोड़े जाद में जाद जाए हमाद लिए देगे हमारे वीच में वे सुन्दू में जन्पतों का उन पर नाइत है तो मैं प्रकास गुपतादी से कहूंगा कि आज के है कि किस अप्राइब को सिंदिनार्थ मंदिर में एक विशाय जवावी कितन होना है तिन में रांजी की शोवायात्रा निकले भी रात पर उस प्रांगर में उस मंदिर